मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल शिव गोरक्ष पे। स्वागत करता सभी भाई बहनों का। आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ। सो आज का मंत्र है जो वो वो है उन लोगों के लिए है जिनको डर लगता है या जिनके वो बोलते हैं ना कि जिनके अंदर थोड़ी नेगेटिविटी होती है, जिनको लगता है कि वो काम में किसी में सफल नहीं हो पाएंगे, निष्फल हो जाएंगे, या वैसे जिनको थोड़ा डर लगता है रात को सोने में दिक्कत आती है किसी भी प्रकार की है, तो ये जो मंत्र देने जा रहा हूँ ये हनुमान बाबा जी का है। शरीर में भी कोई दिक्कत है, शरीर कष्ट है, मानसिक कष्ट है, या कोई वैसे आपको शारीरिक वो बोलते हैं ना कि कोई बीमारी है, तो ये काटने में वो बोलता है सक्षम है। आपको पहले जैसे मंत्र दूंगा वैसे ही सिद्ध करना, और ये मंत्र आप किसी और के लिए भी कर सकते हो, यानी कि ये जन कल्याण के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और सबसे पहले एक निवेदन करना चाहता हूँ, जो भी भाई बहन मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है उसने मेरे दोनों चैनल को सपोर्ट करना, शिव गोरक्ष और गुरु गोरखनाथ दोनों ही मेरे चैनल है, तो दोनों को सपोर्ट करना है। और उसके अलावा तंत्रा संबंधित अगर किसी को किसी प्रकार की प्रॉब्लम है वो मेरे को बंदा वो बोलते हैं ना कॉल मी फॉर ऐप पे कॉल कर सकते हो। उसके अलावा आप मेरे को मेल कर सकते हो, लेकिन टी दी पॉइंट उसमें बात लिखनी है। और मैं आपको बता दूं, मैं एक बार अगर आप मेल करते हो और अपना फोटो और नाम जरूर भेजना, साथ में मैं एक बार में रिप्लाई करूँगा, उसमें प्रॉब्लम तो बता दूंगा। उसके अलावा अगर आपको आगे कुछ भी लेना, उपाय लेना है, उपाय तभी तक काम नहीं करते जब तक आप अपना धर्म नहीं निभाते हो, कर्म नहीं निभाते हो, क्योंकि चीज़ जहाँ से चलनी है तो भोग उसका लगेगा। उसके लिए आपको वो बोलते हैं ना कि पेड कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, विदाउट पेड कुछ नहीं होना। उसके अलावा मेरे पेड ग्रुप हैं, वो बोलते हैं जो सीखना चाहते हैं तो साढ़े ग्यारह सौ पर मंथ फीस है, तो जिनको लगता है ऐड होना है वो हो सकते हैं। बाकी वो बोलते हैं ना गुरु बिना गति है ही नहीं, जब तक कोई सिखाने वाला होगा नहीं कुछ नहीं सीख पाओगे, इंटरनेट से कुछ नहीं मिलना है। अगर आप वैसे सीखना चाहते हो तो ओम नमः शिवाय का जप करो, और आप वो बोलते हैं ना हनुमान चालीसा का पाठ करो, बजरंग बाण का पाठ करो, फिर वही बचा सकते हैं आपको, उनका भी पाठ आपको कंटिन्यूसली करना पड़ेगा। उसके अलावा आप मेरे को जितनी भी वो बोलते हैं ना कि मेरी इन्फॉर्मेशन, आप चाहे मेरा प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो या मेरी वेबसाइट है, कुछ भी आप उस पर विजिट कर सकते हो। उसका वो बोलते हैं ना कि जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मेंशन है, और जो भी बाकी पेमेंट रेफरेंस जो कुछ भी है आप मेरे को मेल के साथ भी कंसल्ट कर सकते हो। मेरी वेबसाइट पे जाओगे तो वहाँ पे भी डोनेट बटन लगा, वहाँ से भी जाके आप सारी पेमेंट्स कर सकते हो। और एनी अदर वो बोलते हैं ना कि कोई भी क्वेरी है या कुछ भी क्वेश्चन है तो देन आप मेरे को मेल कर सकते हो। और अभी मैं टॉपिक के ऊपर आता हूँ। ये एक सिद्ध शाबर मंत्र है, और ये मंत्र मैं आपको बता दूँ आप होली पे भी सिद्ध कर सकते हैं इसको। मिनिमम इसका जो जप लगना होली पे कम से कम जो आपने देना है इक्यावन माला, यानी कि इक्यावन माला आपको करनी है, एक बार में ही करनी है, या आप होली देर होली के दिनों में करनी है आपको, मतलब होली वाले दिन ही करनी है आपको। तो आप ऐसे कर सकते हो कि आ, बीच में कोई दिक्कत आती है तो थोड़ी देर थोड़ी देर के लिए आपने मानसिक वो बोलते हैं ना कि हो जाना जप बंद करके मानसिक ध्यान में ही बाबा का ही ध्यान करना है। हनुमान बाबा जी का ये मंत्र है, सिद्ध शाबर मंत्र, तो उन्हीं का ध्यान करना है, लेकिन कुछ टाइम के लिए रोकना है। सिर्फ मानसिक में या ओम का जप कर सकते हो, या आप वो आप, आपके पास गुरु शब्द है उसका आप जप कर सकते हो, लेकिन आसन पे नहीं उठना है जब तक ये कंप्लीट नहीं होगा।
भाई कुछ पाना है, थोड़ा सा बॉडी को आपको कष्ट देना पड़ेगा। तो ये जो सिद्ध शावर मंत्र है, ये आपको बता दूं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन किया हुआ है। ज़्यादा पोस्ट की अगर आप इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो उस लिंक पे आप क्लिक करना, डायरेक्टली मेरी वेबसाइट पे विजिट करो, वहाँ पे ये पोस्ट आप पढ़ लेना, मंत्र भी वहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। तो मंत्र है, ओम तू है वीर बड़ा हनुमान, लाल लंगोट मुख में पान, ऐर भगाओ बैर भगाओ अमुक में शक्ति जगावे, रह इसकी काया दुर्बल तो माता अंजनी की आन, दुहाई गोरा पार्वती की, दुहाई राम जी की, दुहाई सीता की, ले इसके पिंड की खबर ना रहे इस पे कोई असर। तो इतना सा ये सिद्ध शाबर मंत्र है। ओम तू है वीर बड़ा हनुमान, लाल लंगोट मुख में पान, ऐर भगाओ बैर भगाओ अमुक में शक्ति जगावे, रह इसकी काया दुर्बल तो माता अंजनी की आन, दुहाई गोरा पार्वती की, दुहाई रामचंद्र जी की, दुहाई सीता की, ले इसके पिंड की खबर ना रहे इस पे कोई असर। अभी मंत्र है, मंत्र अगर आपको समझ में नहीं आता तो लिंक दिया हुआ डायरेक्टली वहाँ पे आप क्लिक करना और रीडायरेक्ट करना मेरी वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको ये मंत्र और इसकी विधि जो भी है यहाँ पे लिखी मिल जाएगी। लेकिन विधि इसकी क्या है, आपने होली वाले दिन ही हनुमान बाबा जी के नाम की वो बोलते हैं ना कि सेवा लगानी और सामने आपने उनका मन ही मन में एक वो बोलते हैं ना कि ध्यान करने के बाद या आप इस साधना को करने से पहले ही आप उनके नाम का एक चोला देना है, वो आपको मंदिर में ही देना है और उनसे अनुमति लेके और आपने बोलना बाबा जी ये जो करने जा रहा हूँ वो इससे मेरे को बोलते हैं ना कि जन कल्याण की सिद्धि प्रदान करना और मेरे और मेरी फैमिली जो भी है ना कि मेरे ऊपर भी आप अपनी कृपा बनाए रखना। और इसका आपने जब शुरू करना है रुद्राक्ष की या तुलसी की माला के ऊपर जप होना है। भाई याद रखना ब्रह्मचार्य का पालना सेवन डे साधना करने से सात दिन पहले भी और सात दिन बाद भी याद रखना, बिल्कुल आपके साथ नाइटफॉल से लेकर कुछ नहीं होना चाहिए। अगर ये चीज़ होती है तो साधना वो बोलते हैं ना कि असफल रहेगी, ये कभी भी सफल नहीं होनी। और गुरु कृपा वाले ही करें, जिनको लगता है कि ये मंत्र वो बोलते हैं ना कि वो करना चाहते हैं तो वो अपने गुरु मुख से लेके कर सकते हैं, और जिनके गुरु नहीं है कर तो वो भी सकते हैं ये मंत्र, लेकिन सबसे पहले उनको अपने घर के देवों को आगे रखना पड़ेगा, या जिस भी गुरुदेव पीर पैगंबर को वो मानते हैं उनसे आज्ञा लेके उन्होंने करना है। सामने आपने चमेली के तेल का दीपक जलाना है और भोग में आपने पांच लड्डू, दो तुलसी के पत्ते उसके ऊपर रख देने हैं और बाबा जी के नाम का एक मीठा पान लगा देना है। और आपने रामचंद्र जी की यानी कि जय श्री राम की एक माला करनी, चाहे राम राम का जप करो चाहे जय श्री राम करो, उसकी एक माला निकालनी है। सबसे पहले शिव जी बाबा जी आएंगे, फिर राम जी बाबा जी आएंगे। जहाँ आप बोल सकते हो हम हरि हरि ओम नमः शिवाय शिव गुरु रामाय, तो ये भी मंत्र इनमें दोनों आते हैं, तो एक माला इसकी करके उसके बाद ही आपने ये मंत्र वो बोलते करना है। लास्ट में आप जब भी उठो तो बजरंग बाण और चालीसा का पाठ करना और साधना की सफलता के लिए दुआ करनी है। जय गुरु गोरखनाथ, देश श्री शंभू जति महाराज गोरखनाथ जी बालाजी का देश जय।